राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक माँ के त्याग की बहुत ही अच्छी कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। उत्तर प्रदेश के एक गांव में एक हंसता खेलता परिवार रहता था। उस परिवार में तीन लोग थे, राकेश, शांति और उसका बेटा मनोज। गरीबी होने के कारण राकेश और शांति को मजदूरी करने का काम करना पड़ता था। वे लोग एक छोटी सी झोपड़ी में रहते थे जो कि एक छप्पर की बनी हुई थी। राकेश शांति को बहुत ही मेहनत करनी पड़ती थी, पर मनोज एक बहुत ही शरारती बच्चा था। मनोज एक स्कूल में पढ़ता था जो कि केवल गरीब बच्चों के लिए बनाया गया था। गरीबों के होने के कारण उस स्कूल की फीस नहीं देनी पड़ती थी। शाम का समय था। मनोज अपने दोस्तों के साथ राजू और चिंटू के साथ खेल रहा था। तभी मनोज खेल में बेईमानी कर लेता है और उसके दोस्त राजू और चिंटू मनोज को मारने लगते हैं। चिंटू कहता है, मनोज ये क्या बात है? मनोज कहता है, क्या? चिंटू कहता है, देख राजू ये क्या कह रहा है। राजू कहता है, हाँ चिंटू, मनोज ने बेईमानी करी है। मनोज कहता है, नहीं नहीं, मैंने कोई बेईमानी नहीं करी। चिंटू और राजू कहते हैं, नहीं तुमने बेईमानी करी है। मनोज अपना झूठ पकड़ता हुआ देख जल्दी से वहां से भागने लगता है। मनोज जल्दी से भागकर अपनी माँ के पीछे छुप जाता है जो अभी अभी मजदूरी करके आई थी। शांति उसे इस तरह छुपता हुआ देखकर बोलती है, अरे बच्चों क्या हुआ है, क्या किया है इसने इस बार? चिंटू और राजू शांति के पीछे छिपे मनोज की ओर इशारा करके बोलते हैं। चिंटू और राजू दोनों एक साथ, चाची इसने एक बार फिर से खेल में बेईमानी की है। शांति मनोज से कहती है, ये सब क्या है, चलो मेरे पीछे से बाहर आओ। मनोज शांति की बात सुनकर जल्दी से बाहर आता है और अपनी गर्दन झुकाकर खड़ा हो जाता है। शांति उसका कान पकड़कर बोलती है, चल माफी मांग इन लोगों से। तो मनोज कहता है, मुझे माफ कर दो। चिंटू और राजू कहते हैं, चलो कोई बात नहीं, अब हम अपने घर जा रहे हैं क्योंकि रात होने वाली है। और मनोज कहता है कि ठीक है। और मनोज भी खाना खाकर सो जाता है। वह सुबह तो स्कूल चला जाता है और दोपहर को घर लौटता है, पर राकेश और शांति दोनों ही सुबह को बाहर जाकर मजदूरी करते और रात को घर लौटते थे। शांति मनोज का खाना सुबह ही बना करके मजदूरी के लिए चली जाती थी ताकि मनोज को खाना खाने को मिल जाए और उसे मेहनत नहीं करनी पड़े। और जो शांति मनोज से कहती थी, बेटा मैं खाना बनाकर जा रही हूँ, तुम जब स्कूल से आ जाओ तब खाना खा लेना। मनोज कहता था, हाँ माँ खा लूँगा, आप जाओ।
मनोज ने ये बात मुंह बनाते हुए कही थी, क्योंकि उसको तो पढ़ाई करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। पर राकेश और शांति चाहते थे कि उनका बेटा उनकी तरह मजदूरी ना करे और उसे भी ये गरीबी के दिन देखने नहीं पड़े। वे चाहते थे कि मनोज एक बड़ा आदमी बने और अपने माँ बाप का नाम रोशन करे, पर भगवान को शायद कुछ और ही मंजूर था। एक दिन उस राज्य में बड़ी भारी बाढ़ आई और उसमें ना जाने कितने घर तबाह हुए। पूरा गांव पानी में समा गया था। अब तो चंद घर ही बचे हुए थे, जिनकी भी छत ही छत दिखाई दे रही थी। बदकिस्मती से राकेश की झोपड़ी कमजोर होने की वजह से पानी का बहाव नहीं सह पाई और टूटकर बिखर गई। और उस नीली छतरी वाले की कृपा तो देखो, अभी उन तीनों में से किसी की भी मृत्यु नहीं हुई थी। वे सब अलग अलग हो चुके थे। हर जगह पर पानी ही पानी दिखाई दे रहा था। शांति और उसका बेटा मनोज एक बड़े लकड़ी के टुकड़े के सहारे तैर रहे थे और राकेश एक पतले से लकड़ी के दरवाजे पर बैठा था जो कभी भी टूट सकता था। वह लकड़ी का दरवाजा किसी के घर से अलग होकर आया था। शांति चिल्ला रही थी, कोई बचाओ, अरे कोई तो बचाओ मेरे पति को। और मनोज भी चिल्ला रहा था कि पिताजी पिताजी। राकेश भी चिल्ला रहा था, कोई बचाओ, ये दरवाजा अब मेरा वजन और नहीं सह सकता, बचाओ बचाओ। शांति और मनोज दोनों ही बहुत जोरों से चिल्लाए जा रहे थे। उधर से राकेश भी अपनी पूरी कोशिश किए जा रहा था कि कोई उन्हें बचाओ, वो पानी में बहे जा रहे थे। क्योंकि राकेश जिस दरवाजे पर बैठा था उसमें अब दरार पड़ना शुरू हो गई थी। जब वह यह देखता है तो जोर जोर से चिल्लाने लगता है, अरे कोई बचाओ, मैं डूब जाऊंगा। राकेश जोर जोर से चिल्ला रहा था, पर उस बेचारे की किस्मत तो देखो, सारे लोग उसे पानी के दूसरे किनारे खड़े होकर बस देखे जा रहे थे, पर किसी में भी उसे बचाने का साहस नहीं था। वे सभी उसे देख रहे थे। उधर शांति और मनोज भी राकेश को देख रहे थे और मनोज जब पानी में छलांग मारने को हुआ तो शांति ने उसे झट से अपनी तरफ खींच लिया। जब राकेश मनोज को पानी में छलांग मारते हुए देखता है तो वो चिल्लाते हुए बोलता है, शांति और मनोज तक उसकी आवाज़ पहुंच सके। राकेश कहता है, नहीं बेटा मनोज, तुम यहाँ मेरे पास नहीं आओगे। मनोज उनसे सवाल करते हुए बोलता है, क्यों पिताजी, मुझे आपके पास आना है, आपको बचाना है। मनोज की बातें सुनकर राकेश की आंखें भर आती हैं। आखिर वह अपने बच्चे को अपनी चिंता करता देखता किसी भी माँ बाप की आंखों में आंसू आना लाजमी था।
मनोज कहता, नहीं पिताजी, मैं आऊँगा। मनोज तो अपनी जिद पर अड़ गया। राकेश उसे समझाते समझाते थक गया, पर शांति को वह बोलता है कि रमेश, शांति संभालो इसे, मनोज पानी में न कूद जाए। और शांति राकेश की बात सुनती है तो मनोज को भी कसकर पकड़ लेती है ताकि वह भाग ना पाए। शांति मनोज को पकड़ लेती है। राकेश भी अब उन दोनों को देखकर मुस्कुराने लग रहा था। तभी वहाँ एक तेज पानी का बहाव आता है और राकेश उस लकड़ी के दरवाजे को बहाकर जो वह पानी का बहाव अपने साथ ले जाता है। उस बहाव के कारण शांति और मनोज भी बहकर दूसरे किनारे बह जाते हैं, जहाँ पर और लोग थे और उन दोनों के फेफड़ों में पानी भरने के कारण वे दोनों बेहोश हो चुके थे। उन दोनों को भले ही यह ना पता हो, पर लोगों को पता था कि राकेश अब पानी के बहाव में बह चुका है और उसकी मृत्यु हो गई है। लोगों की लाख कोशिश करने के बाद शांति और मनोज के फेफड़ों में से अब जाकर पानी निकला था बाहर। अब वे पर अभी भी बेहोश थे। लोग उन्हें जैसे तैसे करके पास के अस्पताल ले गए तो उन्होंने पाया कि शांति की नब्ज बहुत धीरे धीरे चल रही है। शांति की जान को खतरा है, उसकी मृत्यु किसी भी वक्त हो सकती है। डॉक्टरों ने उसे इमरजेंसी वार्ड में भेज दिया है। अब शांति का इलाज चलने लगा। डॉक्टर्स की टीम अपना पूरा योगदान दे रही थी। तभी शांति की साँसें उठने लगी, मानो कि कोई उसके प्राण निकाल रहा हो। तभी एक नर्स बोलती है, सर पेशेंट की जान खतरे में है, उसे सांस लेने में तकलीफ हो रही है। तभी एक डॉक्टर एक बार फिर बहुत जो वो डर जाता है। वे सभी डॉक्टर्स अपना पूरा योगदान शांति को बचाने में दे रहे थे और अपनी पूरी कोशिश कर रहे थे। शांति की हालत अब बिगड़ती जा रही थी, पर डॉक्टर्स अपना काम किए जा रहे थे। तभी शांति के शरीर में हलचल करना उसने बंद कर दिया। शांति की हालत को देखते हुए डॉक्टर डर जाते हैं। उसकी धड़कनें अब सामान्य से बहुत कम चल रही थी। अब तो मशीनों से भी चूं चूं की आवाज़ आने लगी थी। तभी डॉक्टर अपना दिमाग लगाते हुए नर्स की तरफ देखता है और कहने लगता है, सिस्टर जल्दी आओ और मोनोफेसिक डिवाइस लाओ। मोनोफेसिक डिवाइस एक प्रकार का उपकरण है जो हृदय को करंट देता है ताकि धड़कन रुक ना जाए। नर्स कहती है, जी सर। नर्स ने डॉक्टर को जल्दी से उपकरण लाकर दे दिया। डॉक्टर्स ने अपना काम शुरू कर दिया। बाहर सभी लोग शांति के लिए प्रार्थना कर रहे थे। उन सभी को डर था कि कहीं शांति को कुछ हो ना जाए।
अंदर डॉक्टर भी अपनी पूरी कोशिश कर रहे थे। वे बार बार शांति को करंट देते जा रहे थे। कम से कम पंद्रह मिनट की कोशिश के बाद शांति ने जोर से सांस ली और उसकी धड़कन सामान्य हो गई। यह देखकर सभी डॉक्टर्स और नर्स के चेहरे पर संतोष के भाव उभर आए और होठों पर एक बड़ी सी मुस्कुराहट आ गई। आखिर आती भी क्यों नहीं, उन्होंने एक बच्चे को अनाथ होने से जो बचाया था। डॉक्टर नर्स को देखते हुए बोला कि अब सिस्टर इन्हें एक इंजेक्शन दो और पट्टी भी कर दो, अब हम बाहर जाते हैं। नर्स बोली, जी डस, जी सर। डॉक्टर्स इतना कहकर बाहर चले जाते हैं। डॉक्टर्स को बाहर आता देख वहाँ खड़े लोग उन्हें घेर लेते हैं और पूछते हैं, डॉक्टर साहब क्या हुआ, हमारी शांति ठीक तो है ना, और क्या हुआ उसे? सभी लोगों ने डॉक्टर्स के सामने सवालों का पहाड़ लगा दिया और उन सभी की आवाज़ में एक दर्द और चिंता साफ साफ झलक रही थी। डॉक्टर उन्हें शांत करते हुए कहते हैं, देखिए अब वो खतरे से पूरी तरह से बाहर हैं, अभी उन्हें बेहोश किया हुआ है, जब होश आएगा तो आप सभी उनसे मिल सकते हैं। इतना कहकर डॉक्टर वहां से चले जाते हैं, बाकी मरीजों को देखने लगते हैं। उधर से एक नर्स शांति को पट्टी करके बाहर आ जाती है और मनोज के वार्ड में चली जाती है। कुछ घंटों बाद शांति को होश आ जाता है तो नर्स बाहर आते हुए लोगों को बताती है, अब पेशेंट को होश आ चुका है और आप सब उनसे मिल सकते हैं, पर एक बार सिर्फ दो ही लोगों को जाने की अनुमति है और हाँ याद रहे उन्हें किसी प्रकार का तनाव ना हो। नर्स की बात सुनकर दो लोग अंदर चले जाते हैं और जो उसके पड़ोस के ही घर वाले थे वो शांति को देखते हैं जो इस वक्त आंखें बंद किए लेटी हुई थी। उनमें से एक महिला बड़े प्यार से उसे बोलती है, शांति। शांति अपनी आंखें खोलती है तो अपनी पड़ोसी को देखती है और बोलती है, मैं यहाँ क्या कर रही हूँ और मनोज कहाँ है, मेरा बच्चा तो ठीक है ना? आखिर में ये होती है माँ की ममता। वो शांति जो अभी मौत को छू कर आई है वो अपने बच्चे के बारे में पूछ रही है। किसी ने सही कहा है, माँ के जैसा इस दुनिया में कोई नहीं है। शांति की बात सुनकर उसके पड़ोस की चंदा कहने लगती है, शांति मनोज एकदम ठीक है और वो तुम दोनों ही जो पानी के बहाव में बहकर दूसरे किनारे आ गए थे जहां हम सब थे। तुम्हारे और मनोज के फेफड़ों में पानी भरने के कारण तुम दोनों बेहोश हो गए थे। तुम्हारी हालत बहुत ज़्यादा खराब थी तो तुम्हारा इलाज तत्काल कराना पड़ा और वहीं मनोज को सामान्य वार्ड में ले जाया गया है।
शांति कहती है, अब मेरा बच्चा कैसा है? तो चंदा कहती है, अब तो वो ठीक है और आराम कर रहा है। शांति मनोज के बाबा के बारे में पूछती है। तो चंदा ने जब शांति का यह सवाल सुना तो वह उसकी तरफ बेचारगी भरी नजरों से देखती रही। उसे चुप्पी साधा हुआ देखकर शांति ने उससे दोबारा वही सवाल किया, चंदा तुम बोलो ना, क्या हुआ? ये चुप्पी क्यों साध रखी है? चंदा ने भर्राए हुए गले से जवाब दिया कि वो अब नहीं आएंगे। शांति कहती है, अच्छा बाद में आएंगे वो, ठीक है ना? चंदा कहती है, नहीं वो कभी नहीं आएंगे। शांति कहती है, चंदा तुम सारी बात ढंग से क्यों नहीं बताती, ये पहेलियां मत बुझाओ। चंदा कहती है, शांति वो हम वो, और वो हकलाने लगती है। शांति कहती है, चंदा बताओ ना क्या हुआ उन्हें, देखो मेरा दिल अब बैठता जा रहा है, बताओ चंदा बताओ। तो चंदा कहती है कि शांति वो राकेश भैया नहीं रहे। शांति कहती है, तुम क्या कह रही हो, ऐसा नहीं हो सकता, तुम मजाक कर रही हो ना। तो चंदा शांति की यह हालत देखकर उसकी तरफ जाती है और उसे गले से लगाते हुए बोलती है, नहीं शांति, भला मैं ऐसा मजाक कब से करने लगी, वो भी तुमसे नहीं, बिल्कुल भी नहीं शांति। शांति रोते हुए कहती है, चंदा एक बार बोल दो कि ऐसा कुछ नहीं है। शांति की ये हालत देखकर चंदा भी रोने लग जाती है। उसे रोते रोते सारी बात बता देती है। चंदा कहती है, हाँ शांति, राकेश भैया अब नहीं रहे, अब वो कभी नहीं आएंगे तुमसे मिलने, मनोज से और हमसे कभी नहीं मिल पाएंगे, वो ऊपर वाले की गोद में हमेशा हमेशा के लिए चले गए। बस इतना सुनने की देर थी कि शांति जोर जोर से चिल्लाने लगी। इस वक्त जो कोई भी उसे देखता और सुनता यह अनुमान लगा सकता था कि शांति कितने दुख में है, कैसे वह अपने पूरे गले से चिल्लाए जा रही है। शांति चिल्लाए हुए कहती है कि शांति कहती है, नहीं मनोज के बापू, तुम ऐसे मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। और शांति की आवाज़ सुनकर बाहर खड़े सभी लोग अंदर आ गए। शांति अभी भी चंदा से लिपटी हुई फवक फवक कर रो रही थी और कह रही थी कि मनोज के बापू ऐसे हमें सो छोड़कर नहीं जा सकते। और शांति की ऐसी हालत देखकर वहां खड़ा एक आदमी जाकर डॉक्टर को बुलाकर लाता है, क्योंकि अगर वो ज़्यादा रोएगी तो उसकी हालत और ज़्यादा बिगड़ जाएगी। डॉक्टर शांति की हालत देखते ही उसे एक नींद का इंजेक्शन दे देते हैं। इंजेक्शन देने के एक मिनट के अंदर ही अंदर जो शांति नींद के आगोश में चली जाती है और सब लोग आराम से बाहर बैठकर शांति के बारे में सोचने लगते हैं। शांति की तरफ देखते हुए डॉक्टर चंदा के पति से कहते हैं, देखिए, अभी मैंने इन्हें नींद का इंजेक्शन दिया है और अगर ये 24 घंटे तक नहीं उठी तो आप सभी चिंता ना करें। कुछ तो हाई डोज मेडिसिन के कारण हो सकता है कि 24-25 भी घंटे भी ये ना उठें, तो आप सभी चिंता ना करें। चंदा का पति कहता है, जी डॉक्टर। और चंदा के पति का नाम रामू था। रामू को थोड़ा और समझाने के बाद डॉक्टर अपना काम करने चले जाते हैं। रामू मनोज के पास जाता है और उसका सिर सहलाते हुए उससे पूछता है, बेटा मनोज कैसे हो तुम? तो मनोज कहता है, ठीक हूँ चाचा, मेरी माँ कैसी है? तो रामू कहता है, भाभी अब ठीक है बेटा, तुम चिंता मत करो। तो मनोज कहता है, चाचा मेरे बाबा कैसे हैं? तो रामू जब मनोज के मुंह से राकेश का जिक्र सुनता है तो वह बात को टालते हुए कहता है, मनोज बेटा तुम अभी इतने ठीक नहीं हुए हो कि सवाल जवाब कर पाओ। ठीक है, अब मैं चलता हूँ, मुझे जाकर शांति भाभी को भी संभालना है, तब तक तुम आराम करो। मनोज कहता है, ठीक है चाचा। और मनोज अपनी आंखें बंद कर लेता है और रामू कुछ देर तक उसका सिर सहलाता रहता है, जब तक कि मनोज को नींद नहीं आ जाती। मनोज को गहरी नींद में सोता हुआ देखकर रामू वहां से उठकर बाहर चला जाता है। बाहर आकर वह देखता है कि उसकी पत्नी चंदा उसका ही इंतजार कर रही थी। रामू को बाहर आता देखकर वह उसके पास आती है और उससे सवाल पूछने लगती है। चंदा कहती है, मनोज कैसा है? क्या उसने राकेश भैया के बारे में पूछा? अगर पूछा तो आपने उसे क्या बताया? आप चुप क्यों हो, कुछ बोल क्यों नहीं रहे? रामू कहता, अरे बाबा शांत हो जाओ, पहले तुम सांस तो ले लो। चंदा कहती है, ले ली सांस, अब आप बताओ। तो रामू कहता है, मनोज अब ठीक है, उसने राकेश भैया के बारे में भी पूछा। चंदा जब राकेश की बात सुनती है तो उसके चेहरे पर परेशानी के भाव झलकने लगते हैं। वह रामू से पूछती है, तो आपने बताया क्या उसे? रामू कहता है, बताना क्या चंदा, एक बार तो ये बात मैंने टाल दी कि अभी तुम कमजोर हो, आराम करो, सवाल नहीं। चंदा कहती है, अभी तो आपने बात टाल दी, पर बाद में आप उसे क्या बताएंगे, कुछ सोचा भी है आपने? तो रामू कहता है, नहीं अभी तक तो कुछ नहीं सोचा, आगे क्या करना है, पर जो कुछ भी करना है बड़ी सोच समझ के साथ करना होगा, क्योंकि मनोज अभी बच्चा है। अगर उसके दिमाग में किसी बात ने अपना घर बना लिया तो शायद वह मानसिक तौर से भी परेशान हो सकता है। हम एक काम कर सकते हैं। चंदा कहती है, क्या? तो रामू कहता है, क्यों ना हम शांति से जो मनोज को समझाने को बोलें।
चंदा कहती है, नहीं, अभी हम ये नहीं कर सकते, शांति की हालत बहुत खराब है, उसे संभालना मुश्किल है, वह तो मनोज तो को तो कैसे संभाल पाएगी, अभी तो वो खुद ठीक नहीं है। रामू कहता है, शांति ये कर पाएगी? चंदा कहती है, कैसे? शांति ये कैसे कर पाएगी बताओ? तो रामू कहता है कि शांति के अंदर की माँ उससे यह सब करवाएगी। चंदा कहती है, वो कैसे? रामू कहता है, तो सुनो, जो शांति है वह अपने बेटे के लिए कुछ भी करेगी, उसे समझाएगी, वह अपने बेटे का दुख नहीं देख पाएगी, क्योंकि शांति के अंदर जो एक माँ है और माँ अपने बच्चे का दुख नहीं देख पाती है, और एक माँ के साथ साथ वह एक स्वाभिमानी महिला है, तो ना तो वो हमसे पैसे लेगी और ना ही किसी और से कर्जा। इसलिए हमें शांति को मनोज के बारे में समझाना होगा और बाद में शांति खुद मनोज को समझाएगी और संभालेगी भी। और अब बताओ कैसा है मेरा प्लान? चंदा कहती है, प्लान तो बहुत अच्छा है, पर हम उसे समझाएंगे कैसे? रामू कहता है, हम नहीं, तुम। चंदा कहती है, पर मैं अकेली कैसे करूंगी ये सब? रामू कहता है, तुम शांति को बताना कि अगर वो ऐसे हाथ पर हाथ धरे यूं बैठी रहेगी तो मनोज का क्या होगा, मनोज तो अभी एक बच्चा है। चंदा कहती है, हाँ मैं यही कहूँगी। रामू कहता, वो सब छोड़ो, अब सो जाओ, रात बहुत हो गई है। चंदा कहती है, हाँ चलो। और अगली सुबह नौ बजे चंदा और रामू दोनों ही उठ चुके थे, पर शांति अभी नहीं उठी थी। मनोज भी एक बार उठकर सो गया था और नर्स ने उसे खाना खिलाकर दोबारा लेटने के लिए बोला था, इसलिए मनोज दोबारा सो गया था। जब चंदा और रामू पास की कैंटीन से थोड़ा खाना खाकर आते हैं तो वे पाते हैं कि नर्स उन्हें ढूंढ रही है। वे नर्स से उसको ढूंढने का कारण पूछते हैं तो नर्स बताती है कि जो शांति को होश आ चुका है और वो रोते रोते उन लोगों को बुला रही है। रामू और चंदा जब यह बात सुनते हैं तो जल्दी से शांति के वार्ड की ओर कदम बढ़ा देते हैं और शांति के वार्ड में जब वो पहुंचते हैं दोनों, तो जब वो दोनों शांति के पास आ गए तो उन्हें देखते ही शांति की हालत खराब होती है। उसकी हालत वे दोनों समझ सकते हैं। आखिर एक महिला जो तकरीबन एक दिन पहले ही मौत को हरा कर आई है और फिर उसे बता दिया जाए कि उसके पति की हादसे में मौत हो चुकी है, तो वो शांत कैसे रह सकती है। एक और मानसिक कष्ट तो दूसरी तरफ शारीरिक कष्ट हो तो हम उसे शांत रहने की उम्मीद कैसे कर सकते हैं।
एक बार के लिए तो वो संभल भी जाए, पर क्या वो अपने उस बच्चे के बारे में सोच सोच कर घुटेगी नहीं? इसी सोच के गम में चंदा शांति को अपने से चिपकाए उसका सर सहलाते हुए उसे चुप करा रही थी। चंदा शांति को समझाते हुए बोली, शांति शांत हो जाओ, तुम्हें हिम्मत रखनी होगी। देखो कैसी हालत बना रखी है अपनी, कुछ तो सोचो अपने बारे में। शांति कहती है, क्या सोचूं बहन, मेरी तो जिंदगी ही उजड़ गई। तो चंदा कहती है, शांति देखो कुछ नहीं हुआ, राकेश भैया का साथ अपने सबके बीच इतना ही था। देखो शांति, एक बार देखो अपनी तरफ, क्या हालत बना ली तुमने खुद की। चलो छोड़ो ये सब, पर एक बार तुम मनोज का तो सोचो, उस नन्ही सी कली का तो सोचो, उसकी जिंदगी में ये तूफान आ गया है। तुम ही उसका पौधा हो, अगर तुम खुद टूटकर बिखर जाओगी, उखड़ कर गिर जाओगी, तो उस नन्ही सी कली का क्या होगा, वो कभी खिलेगी क्या? मनोज अभी बच्चा है, उसकी पूरी जिंदगी बची है। अपना तो क्या है, अपना तो बुढ़ापे की ओर जा रहे हैं, पर मनोज उसकी जिंदगी तो अभी शुरू हुई है। शांति, अपन सभी तो ढलते सूरज हैं, पर मनोज तो एक उगता सूरज है। तुम उसके बारे में सोचो। देखो शांति, अंत में मैं यही कहना चाहूंगी, तुम्हें संभलना होगा, अपने अपने लिए ना सही, पर अपने उस मासूम बच्चे के लिए सही। ज्यों ही चंदा ने अपनी बात खत्म करी तो शांति की तरफ अपनी नजरें उठाकर देखी तो क्या देखती है, वह किसी गहरी सोच में है। उसकी आंखों में एक अलग ही उमंग सी नजर आ रही थी और शांति को वह एकटक देख रही थी कि आखिर शांति क्या सोच रही है। चंदा शांति को ऐसा सोचता हुआ देखकर बोली, क्या सोच रही हो शांति? शांति कहती है, चंदा आज तुमने मुझे सच से वाकिफ करा दिया। मैं अपने बच्चे के लिए खुद को टूटने नहीं दूंगी, मैं उसे एक नई और अच्छी जिंदगी दूंगी, उसे एक बड़ा आदमी बनाऊंगी। चंदा कहती है, शाबाश शांति, ये हुई ना एक माँ वाली बात। और छः दिन बाद आज शांति मनोज को डिस्चार्ज कराने का दिन था और आज उन दोनों को जो पूरी तरह से वो दोनों स्वस्थ हो गए थे। शांति ने मनोज को बड़ी बखूबी से समझाया कि उसके पिता का देहांत हो गया है और मनोज भी समझ गया। जब बिल पे करने का समय आया तो डॉक्टर और नर्स बोले कि मैम, हम उन सबसे बिल नहीं ले रहे जो लोग बाढ़ में बह जाने के कारण चोटिल हो गए थे। शांति कहती है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तो आप लोग हमसे बिल नहीं लेंगे? नर्स कहती है, नहीं मैम, मुख्यमंत्री ने यह नियम निकाला है कि कोई भी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र उन लोगों से बिल्कुल भी रुपए नहीं लेगा जो बाढ़ में किसी हादसे का शिकार हो गए हैं।
शांति कहती है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इतना कहकर शांति मनोज को और चंदा और रामू के साथ अपने घर के लिए निकल गई। वहाँ जाकर वो देखती है कि बाढ़ के कारण उसका घर तबाह हो गया। तो शांति चंदा और रामू को अपना घर बनाने के लिए कहती है। तकरीबन एक महीने बाद उसका घर बन जाता है और मनोज भी अब स्कूल जाने लगा। एक दिन मनोज के हाथ में एक लिफाफा था जो उसके प्रधानाचार्य ने दिया था। शांति के लिए कहा था कि इस लिफाफे को अपनी माँ को दे देना। शांति आज मनोज को स्कूल के समय खत्म होने से पहले ही घर आता देखकर उससे सवाल पूछती है, बेटा मनोज, तुम इतनी जल्दी घर कैसे आ गए? तो मनोज अपने हाथ में पकड़ा लिफाफा अपनी माँ को थमा देता है। मनोज द्वारा दिया लिफाफा पढ़कर वह हैरान हो गई। उस लिफाफे में लिखा था, आपका बच्चा स्कूल फीस पूरी ना होने के कारण हम उसे अपने विद्यालय में अब नहीं पढ़ा सकते। जब शांति यह बात पढ़ी तो वह सोच में पड़ गई। फिर वह कुछ सोचते हुए मनोज के घर पर रहने को बोलकर उसके स्कूल की ओर चल पड़ी। स्कूल पहुंचकर वहां के प्रधानाचार्य के सामने अपने हाथ जोड़कर बोली, देखिए सर, अभी तो आप मनोज को विद्यालय से ना निकालें। अभी हाल ही में उसके पिताजी का निधन हुआ है, तो मैं अकेली इतने सारे रुपए जमा नहीं कर सकती और आपका विद्यालय तो हम निर्धन लोगों के बच्चों के लिए निःशुल्क बनाया गया था, तो अब आप सभी को ये फीस किस कारण मांग रहे हैं? प्रधानाचार्य कहते हैं, देखिए आपका कहना बिल्कुल सही है कि हम बच्चों को निःशुल्क पढ़ाते हैं, पर जब से यहाँ बाढ़ आई है तब से विद्यालय में बहुत सारी चीज़ें टूट गई हैं, कुछ दीवारें भी जो सील गई हैं, पैसा इन कामों में खर्च हो गया है, तो कृपया आप हमारी भी हालत को समझें और जल्दी से जल्दी फीस जमा करवाएं। शांति कहती है, जी। और इतना कहकर वह प्रधानाचार्य को अपना समय देने के लिए धन्यवाद कहकर चली गई। अब शांति सारे रास्ते यही सोचती आती है कि वो पैसे कमाए तो कैसे कमाए। अभी तो वह मजदूरी करती रहती थी, पर उससे वह मनोज की स्कूल फीस कैसे पूरा करेगी। वह चली रही होती है कि उसके सामने चंदा आ जाती है, जो इस वक्त कुछ सब्जियां खरीद कर ला रही थी। चंदा शांति से उसकी परेशानी का कारण पूछती है तो शांति उसे सारी बात विस्तार से बताती है। चंदा उसकी परेशानी देखते हुए कहती है, चंदा कहती है, शांति बहन तुम परेशान क्यों होती हो? मनोज हमारा भी बेटा है, मैं उसकी स्कूल फीस के रुपए दे दूंगी। तो शांति चंदा की बात सुनकर उसकी बात से कतराते हुए बोली, नहीं चंदा बहन, मैं तुमसे पैसे नहीं ले सकती। चंदा कहती है, अरे शांति बहन, तुम्हारी इतनी ही इच्छा है तो जब तुम्हारे पास पैसे हों तब वापस मुझे कर देना। शांति कहती है, नहीं चंदा, मैं पैसे नहीं ले सकती। अगर आज मैं पैसे ले लूँगी तो मनोज को क्या शिक्षा दूँगी? जब भी मुश्किल की घड़ी हो तो खुद कुछ ना कुछ करके दूसरों के सहारे ज़िंदगी जियो। मैं ऐसा नहीं कर सकती चंदा बहन, तुम मेरी अपनी नहीं हो, पर मैं मनोज के सामने एक गलत उदाहरण नहीं बनाना चाहती। मैं उसे मुश्किलों से डटकर सामना करने वाला बनाना चाहती हूँ। चंदा कहती है, ठीक है ठीक है बहन, जैसी तुम्हारी इच्छा, पर देखो कोई काम हो या हमारी ज़रूरत हो तो तुम बेझिझक आधी रात को भी हमारे घर का दरवाज़ा खटखटा सकती हो। तो शांति कहती है, अरे चंदा बहन, तुमने मुझे इतना बोला, यही मेरे लिए काफ़ी है। क्या तुम मेरी एक मदद कर सकती हो? चंदा कहती है हाँ हाँ बोलो शांति बहन, क्या मदद चाहिए? तो शांति कहती है, वो करना क्या है, मैं ना सोच रही हूँ कि किसी घर में जाकर काम कर लेती हूँ, तो क्या तुम्हारी नज़र में कोई घर है जिन्हें कोई काम वाली की ज़रूरत हो? तो चंदा कहती है, हाँ कोई घर तो नहीं है, पर एक मिनट, आज ही मेरे घर एक महिला आई थी, क्या नाम था उसका, हाँ हाँ माधुरी, माधुरी नाम है उसका, और वह पूछ रही थी कि कोई घर का काम करने वाली चाहिए, तो तुम उसके घर का काम कर सकती हो, मैं उनसे बात कर लूँगी तुम्हारे बारे में। शांति कहती है, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद चंदा बहन, तुमने मेरी बहुत बड़ी समस्या हल कर दी, तुम्हारा यह एहसान मैं ज़िंदगी भर नहीं भूलूँगी। चंदा मजाकिया अंदाज में कहती है, मैं तुम्हें भूलने भी नहीं दूंगी शांति बहन। और शांति कहती है, ठीक है, पर उनका घर कहाँ है चंदा बहन? चंदा कहती है, उनका घर आगे से तीसरी गली में चौथा घर है। शांति कहती है, ठीक है, तो तुम उनसे बात कर लोगी ना? तो चंदा कहती है, अरे हाँ मैं बात कर लूँगी, एक काम करो, तुम मेरे साथ मेरे घर चलो और वहीं पर मैं उनसे बात कर लूँगी और वहाँ से तुम सीधा उनके घर चली जाना। तो शांति कहती है, हाँ ठीक है। और चंदा कहती है, तो चलो। और शांति और चंदा दोनों बातें करती हुई घर पहुंचती हैं। चंदा शांति को एक कप चाय पिलाती है और अपने लैंडलाइन फ़ोन से पर माधुरी जी से बात करके चंदा जो शांति के लिए एक और नौकरी का बंदोबस्त कर देती है। बाद में कुछ करने के बाद चंदा शांति को एक बार माधुरी जी से मिलने की सलाह देती है, तो शांति हामी भरकर माधुरी जी से मिलने चली जाती है।
और शांति माधुरी जी के घर का दरवाज़ा जाकर खटखटाती है तो माधुरी जी दरवाज़ा खोलती हैं। जब वे दरवाज़ा खोलती हैं तो वे सामने खड़ी शांति को देखती हैं और वो शांति से पूछती हैं कि आप कौन हैं? शांति कहती है, जी नमस्ते, मेरा नाम शांति है और चंदा ने आपके, आपको जो मेरे बारे में बताया होगा। तो माधुरी कहती है अच्छा तो तुम हो शांति, आओ आओ अंदर आओ। और शांति कहती है, जी शुक्रिया। माधुरी शांति को अपने साथ अंदर लाती है और शांति जब घर के अंदर आती है तो उसकी आंखें चौंधियाने लगती हैं। आखिर चौंधियाएं भी क्यों ना? शांति ने अपनी पूरी जिंदगी में पहली बार इतना बड़ा घर जो देखा था। माधुरी शांति से बैठने को बोलती है और शांति को उसके बारे में बताने को कुछ बोलती है। शांति उसे कुछ बातें बताती है। फिर माधुरी शांति को घर का काम बताती है और सभी चीज़ों की स्थिति बताती है। माधुरी शांति से कल के बारे में आने का पूछती है तो माधुरी कहती है, शांति तुम कल आ रही हो ना? तो शांति कहती है, जी मैम साहब, पर माधुरी कहती है, पर क्या? तो शांति कहती है, पर क्या, वो ना मैं सुबह मजदूरी करने भी जाती हूँ, तो क्या मैं यहाँ सुबह ग्यारह बजे आ सकती हूँ? तो माधुरी कहती है, हाँ हाँ क्यों नहीं, ज़रूर, तो तुम कल से आ रही हो ना? तो शांति कहती है, जी मैम साहब मैं कल ज़रूर आ जाऊंगी। तो माधुरी जी कहती हैं, तो कल ग्यारह बजे आ जाना शांति तुम। शांति कहती है, जी मैम साहब अब मैं जाती हूँ। और माधुरी कहती है, हाँ अब तुम जा सकती हो। और उधर शांति जब अपने घर जाकर देखती है तो वह देखती है कि मनोज रसोई घर में कुछ ढूंढ रहा है। तो शांति उससे पूछती है, बेटा क्या हुआ, क्या ढूंढ रहे हो? तो मनोज अपनी माँ की तरफ देखकर बोलता है, माँ भूख लगी है, कल रात से कुछ नहीं खाया। शांति कहती है, जाओ तुम खेलो, मैं तुम्हारे लिए खाना लगा बनाती हूँ। और मनोज अपनी गर्दन हाँ में हिलाता है और बाहर चला जाता है। इधर लील जो शांति होती है रसोई घर में अपना सर पकड़ के बैठी सोच रही थी कि आखिर बनाए तो बनाए क्या। शांति बैठी बैठी अपने मन में सोचती है, क्या बनाऊं, मनोज ने कल रात से कुछ भी नहीं खाया है, घर में कुछ भी नहीं है बनाने को, ना तो सब्जी है और ना ही आटा है, दाल चावल कुछ भी नहीं है, पैसे भी नहीं है कि जो कुछ खरीद कर ले आऊं। चंदा बहन ने तो कहा भी था कि किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बता दूं, पर उनके घर की हालत भी कुछ ठीक नहीं है, बाकी महिलाएं मेरी मदद करेंगी नहीं, विधवा जो ठहरी।
शांति अपनी किस्मत को कोस रही थी। तभी उसकी नज़र के सामने पड़ा एक पानी का पुराना मटका नज़र आया, जो भुरभुरा हो चुका था। कुछ देर वह उस मटके को देखती रही। फिर मन में जो मनोज से माफ़ी मांगती है कि मनोज बेटा मुझे माफ़ कर देना, मैं कर भी क्या सकती हूँ। और शांति अपने मन में मनोज से माफ़ी मांगती हुई उठती है और फिर खड़ी होती है और सामने पड़े मटके के पास जाती है और उसे उठाती है और सामने कच्ची मिट्टी की दीवार।